Hello everyone, welcome to my YouTube channel Exam Hunt. Exam Hunt के इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत कर रही हूँ। गाइस, ये जो आज का हमारा वीडियो है ये हिंदी ग्रामर पर बना हुआ है। हम इस सेशन में हिंदी ग्रामर के अलंकार टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं। एक पार्ट हमारा अलंकार का बन चुका है जिसमें हमने कुछ बातें अलंकार को लेकर डिस्कस की हैं। आज हम सेकेंड पार्ट पढ़ेंगे अलंकार का, और अभी एक पार्ट और अलंकार का आपका बनेगा क्योंकि आप सभी को पता है कि अलंकार का जो टॉपिक है वो थोड़ा सा लंबा है। और हाँ, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, आपको समझ में आता है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर चलते हैं टॉपिक की तरफ और डिस्कस करते हैं आपके साथ बहुत सारी बातें अलंकार को लेकर। तो आज जो हम अलंकार के बारे में यहाँ डिस्कस करेंगे भाग दो में, यहाँ पे आज हम आपको शब्दालंकार हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस किया था, तो आज हम यहाँ पे अर्थालंकार के बारे में पढ़ेंगे कि अर्थालंकार क्या है, अर्थालंकार के भेद को पढ़ेंगे और इसमें हम अर्थालंकार के बस तीन भेद डिस्कस करेंगे आपके साथ, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार। बाकी अभी एक वीडियो और बनेंगे, उसमें हम जो है आपको और जो इसके भेद हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर चलते हैं टॉपिक की तरफ और डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम अर्थालंकार की बात करते हैं, जैसे शब्दालंकार में हमने आपको बताया था ना, जहाँ शब्द के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो रहा था वो शब्दालंकार कहलाता था। उसी तरह से जब अर्थ के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है तो वहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाता है, अर्था अलंकार होता है। और देखिए, कभी भी आपसे अलंकार के भेद तो पूछे जाते हैं, लेकिन कभी भी आपसे शब्दालंकार या फिर अर्थालंकार का भेद नहीं पूछा जाता है। क्यों नहीं पूछा जाता? अब यहीं पे देखिए कि अर्थालंकार के सौ से अधिक भेद होते हैं, ठीक है, लेकिन जिनमें से हम आपके साथ जो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अलंकार हैं उनको डिस्कस करेंगे। जैसे हम यहाँ पे उपमा अलंकार के बारे में पढ़ेंगे, रूपक, उत्प्रेक्षा, भ्रांतिमान, संदेह, अतिशयोक्ति, उल्लेख और विरोधाभास अलंकार, ठीक है। ये कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अलंकार हैं अर्थालंकार के भेद को, उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर सबसे पहले चलते हैं आपके फर्स्ट वाला जो हमारा अलंकार है, उपमा अलंकार, ठीक है। आप देखिए, बहुत ध्यान से समझिएगा, जहां नहीं समझ में आए वो चीज़ आप तुरंत पूछिएगा हमसे। अब देखिए, उपमा अलंकार दो शब्दों से बनकर है, क्या है, उप प्लस माँ से मिलकर बनता है, ठीक है। उप का मतलब क्या होता है, समीप से, और माँ का मतलब क्या होता है, देखना या फिर तुलना करना। मतलब अगर हम आपकी भाषा में इसको समझाने की कोशिश करें तो आप ये कह सकते हो कि दो भिन्न वस्तुओं के सादृश्य प्रतिपादन को उपमा कहते हैं। मतलब थोड़ा सा नहीं समझ में आया तो हम और समझाने की आपको कोशिश करते हैं। ये कहा गया है जिस जगह दो वस्तुओं में अंतर रहते हुए भी आवृत्ति एवं गुण की समानता दिखाई जाए, वहाँ पे हमारा क्या कहलाता है? उपमा अलंकार कहलाता है। मतलब उनमें कोई समानता ना हो, फिर भी हम एक दूसरे की अगर तुलना कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा? उपमा अलंकार कहलाएगा। तो क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा? अगर आपसे पूछा गया कि दो भिन्न वस्तुओं के सादृश्य प्रतिपादन में कौन सा अलंकार होता है, तो उपमा अलंकार, या फिर वो कौन सा अलंकार होता है जहाँ पे दो वस्तुओं में अंतर रहते हुए भी आवृत्ति और गुण की समानता दिखाई जाती है, तो आप फटाक से बता दीजिएगा कौन सा अलंकार होगा आपका, उपमा अलंकार होगा। ठीक है, इतना पॉइंट सभी को समझ में आया। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। अब देखिए बात आता है जो आपके एग्जाम में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, उपमा अलंकार के अंग के बारे में। ठीक है, अब कभी भी आपसे अगर पूछा जाता है कि भाई ये जो हमारा उपमा अलंकार है जिसमें हम एक दूसरे की तुलना कर रहे हैं, ठीक है, उनके अंग कितने होते हैं, तो कितने अंग बताओगे? चार अंग होते हैं। कौन कौन चार अंग हैं? सबसे पहला हमारा है उपमेय। उपमेय किसे कहते हैं बात आती है, तो जिसकी उपमा दी जाए, जिसकी तुलना की जाती है, वो हमारा क्या कहलाता है? उपमेय कहलाता है। दूसरा हमारा क्या है? उपमान। उपमान का मतलब क्या होता है? जिससे उपमा दी जाती है, ठीक है, मतलब जिससे हम उसकी तुलना करते हैं वो हमारा क्या कहलाता है? उपमान कहलाता है। ठीक है, वाचक शब्द का मतलब होता है जो तुलना वाले शब्द आते हैं, मतलब सा, सी, से, समान, सादृश्य, सम, सरिस, इमी, जमी, ज्यों, जैसे, मतलब कभी भी अगर आपको सा, सी, से, सम, समान ऐसे वर्ड अगर आपको मिल रहे हैं, ठीक है, किसी भी कोई भी आपका एक लाइन आपको दिया है, तो अगर उसमें उपमा अलंकार आ रहा है ना, तो आप फटाक से बता दीजिएगा वो कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका, उपमा अलंकार। ये उपमा अलंकार की पहचान होती है अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आता कि कौन उपमेय है कौन आपका उपमान है। ठीक है, अब चौथा हमारा क्या होता है? साधारण धर्म या फिर समास धर्म। ये कहता है कि वह गुण जो उपमेय उपमान दोनों में उपस्थित होते हैं, मतलब जिस गुण को लेकर हम एक दूसरे की तुलना करते हैं वही आपका क्या कहलाता है? साधारण धर्म कहलाता है। तो क्या है उपमेय? जिसकी, याद रखिएगा, उपमान जिससे, वाचक शब्द जो उनको जोड़ने का काम करते हैं, सा, सी, से, सम, समान, ऐसे जो शब्द होते हैं। और साधारण धर्म का मतलब क्या होगा कि जिस गुण से हम उपमेय और उपमान की क्या करते हैं, तुलना करते हैं, वो हमारा साधारण धर्म कहलाता है। तो ये चार अंग होते हैं आपके उपमा अलंकार के। आइए और डिस्कस करते हैं अगर आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन होगा। अब जैसे देखिए बहुत सारे आपको उदाहरण दिए हैं, जैसे हरिपद कोमल कमल से, ये आपको दिया ना। अब आपसे चलिए पूछा गया कि भाई इसमें कौन सा अलंकार है, आपको फटाक से दिखा कि ओहो से शब्द आ रहा है इसमें, और अभी आपने पढ़ा कि सा, सी, से, सम, समान ऐसे कोई भी शब्द अगर दिखाई देते हैं तो हमारा कौन सा अलंकार हो जाता है? उपमा अलंकार हो जाता है। अब बात आती है कि अगर आपको इसमें उपमेय, उपमान ऐसे शब्द पूछा जाए तो आपने क्या पढ़ा है? उपमान में आपको क्या याद रखना, अभी मैंने बताया है कि जिसकी उपमा दी जाए। देखो बहुत ध्यान से समझिएगा, मतलब हम जिसकी तुलना कर रहे हैं। अब यहाँ पे जब आप देखोगे हरिपद कोमल कमल से, मतलब हम यहाँ पे किसकी तुलना कर रहे हैं? हरिपद की तुलना कर रहे हैं ना, हरि के पैर की तुलना कर रहे हैं। किससे कर रहे हैं? अब देखिए उपमान क्या होता है? जिससे, मतलब हम उससे जिससे उसकी तुलना कर रहे हैं। तो ये जो हमारे हरि के पैर हैं, इनकी तुलना हम किससे कर रहे हैं? कमल से कर रहे हैं ना। तो कमल यहाँ पे क्या हो गया आपका? उपमान हो गया। समझ में आ रहा है ना? अब आपसे पूछेगा कि यहाँ पे वाचक शब्द कौन से हैं, तो जो इनको जोड़ने का काम कर रहे हैं, आपको दिखाई दिया उससे हमारा क्या हो गया? वाचक शब्द हो गया। अब साधारण धर्म क्या है, मतलब कौन सा ऐसा क्वालिटी है जिनको लेकर हम एक दूसरे की तुलना कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, कोमल ना, कि हरि के पैर जिस तरह से कोमल है उसी तरह से कमल भी आपका कोमल है। तो पॉइंट्स क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ? अगर आपसे कभी पूछा जाता उपमेय बताइए, उपमान बताइए, वाचक शब्द बताइए या फिर साधारण धर्म बताइए, तो आप बता ले जाएंगे ना। जैसे देखिए और अगर देखते हैं, कोमल कलाइयां कमल कुसुम सी, नयन मृग नयन से सुंदर। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपको अगर ऐसे पूछा कि बताइए इसमें कौन सा अलंकार है, तो आप बता देंगे ना कि भाई सी से शब्द दिख रहे हैं और सा सी से सम समान ऐसे शब्द दिखेंगे तो हमारा क्या हो जाता है, उपमा अलंकार हो जाता है। अब इसमें कोमल कलाइयाँ कमल कुसुम सी, मतलब किसकी, इस लाइन में पहले दो लाइन, इसमें दो उपमेय दो उपमान ये सब दिए हैं। अब यहाँ पे उनकी कोमल कलाइयों की तुलना की जा रही है, किससे की जा रही है, कमल के फूल से की जा रही है, की जा रही है ना। उनकी कलाइयों की जो तुलना है उसका आप किससे कर रहे हो, कमल के फूल से उसकी तुलना, क्योंकि कमल कुसुम सी, कमल के फूल सी है। और आपका क्या हो जाएगा, तो इसमें उपमेय क्या हो गया, उनकी कलाइयाँ। तुलना हम किससे कर रहे हैं, कमल से। कमल क्या हो गया, उपमान हो गया। और दोनों में किस बात को लेकर हम तुलना कर रहे हैं, साधारण धर्म दोनों में क्या है, तो वो कोमल शब्द है ना, कि जिस तरह से कमल कोमल है उसी तरह से इनकी क्या है, कलाइयाँ भी कोमल है। और इसमें क्या है कि क्या शब्द दोनों को जोड़ रहा है, वाचक शब्द क्या है, तो सी है। और इसी तरह से नयन मृग नयन से सुंदर, मतलब उनकी आंखों की तुलना की जा रही है, किससे, मृग की आंखों से की जा रही है। क्या लेके कि जिस तरह से मृग की आंखें सुंदर है वैसे ही इनकी भी आंखें सुंदर है। डन, सभी को समझ में आ गया ना। कभी भी अगर आपसे उपमेय, उपमान, वाचक शब्द, साधारण धर्म पूछा जाए तो प्लीज गलत मत करना, ठीक है। अब देखिए, सागर सा गंभीर हृदय हो, मतलब उनके हृदय की तुलना की जा रही है, किससे, सागर से की जा रही है, ठीक है। किस बात को लेकर? उसकी गंभीरता को लेकर कि जिस तरह से सागर गंभीर है उसी तरह से आपका हृदय भी गंभीर है। गिरी से से ऊंचा हो जिसका मन। अब देखो आपको सा शा शब्द आ रहा तो ऐसे ही बता दोगे। और देखिए आपका एग्जाम्पल, अब देखिए यहाँ पे जितने आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्पल थे मैंने वो सारे एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो आप अगर ऐसे भी थोड़ा सा समझने की आप कोशिश करिएगा। जैसे मुख मयंक सम मंजू मनोहर, अगर आपसे पूछ लिया गया भाई इसमें कौन सा है, तो आप देख रहे हो सा सी से सम समान आपको याद ही है, तुरंत बताओगे उपमा अलंकार। नील गगन सा शांत हृदय या हो रहा, आपको दिख रहा है कि सा शब्द आ रहा है, इसमें भी मुखबाल रवि समलाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ, यहाँ पे भी सम सा शब्द आ रहा है। तो अगर सा सी से सम समान ऐसे कोई भी शब्द दिखेगा तो आपका उपमा अलंकार होगा। और अगर कभी भी आपसे पूछे कि इसमें उपमेय बताइए, उपमान बताइए, वाचक शब्द बताइए, साधारण धर्म बताइए, तो मुझे लगता है कि अब आप गलत नहीं करोगे। डन हुआ यहाँ तक सभी का। अब चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। कोई कंफ्यूजन तुरंत कमेंट बॉक्स में, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी आप बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला हमारा है रूपक अलंकार। अब ये रूपक अलंकार क्या कहता है? तो कहता है कि जिस जगह उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाए, मतलब जहां किन्हीं दो व्यक्तियों और वस्तुओं में इतनी समानता हो जाए कि अंतर करना मुश्किल हो जाए। जैसे आपने वो जो है जुड़वा मूवी देखा है ना कि उसमें दोनों सलमान खान में अंतर करना मुश्किल हो जाता है, सीता गीता में अंतर करना, उसी तरह से इन दोनों में इतनी समानता हो जाती है कि आपको अंतर करना मुश्किल हो जाता है कि भैया किसकी हम तुलना कर रहे हैं और किससे हम तुलना कर रहे हैं। और एक बात सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, जैसे अभी पढ़े हो ना कि उपमा अलंकार में सा सी से सम समान, उसी तरह से रूपक अलंकार का जब एग्जाम्पल दिया रहता है तो उपमेय और उपमान के बीच में आपको योजक चिन्ह लगाए। यहाँ पे तो मैं भूल गई हूँ वो योजक चिन्ह लगाना, लेकिन आप इस बात को याद रखिएगा कि जैसे यहाँ पे पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, तो जब इसका आप रियल एग्जाम्पल देखेंगे ना तो राम और रतन के बीच में आपको योजक चिन्ह लगा रहेगा, ठीक है। अब देखिए पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, अब चाहे आप ऐसे कहिए कि मैंने राम के रूप में रतन धन पाया है, चाहे रतन धन के रूप में मैंने राम को पाया है, दोनों में भाई कोई समानता नहीं, कोई मतलब आप ऐसा गलत वर्ड नहीं कि आपको ये मुश्किल हो जाएगा कि दोनों तरफ से आपको सही लगेगा ये चीज। चरण कमल बंधो हरिराई, अब देखो जब आप यही रियल वाला एग्जाम्पल देखेंगे ना तो चरण और कमल के बीच में योजक चिन्ह लगा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे चरण कमल के ऊपर क्या कर रहा है, आरोप लगा रहा है। अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट ऊषा नागरी, इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा, रूपक अलंकार।
अपलक नभ नयन नी, नील नयन विशाला। तो ये समझ में आ गया ना, अपलक, यहाँ पे अपलक और आपके नभनील के बीच में क्या लगा रहेगा, योजक चिन्ह लगा रहेगा। तो ये चीज जाने रहिएगा, ये इसकी रूपक अलंकार की पहचान होती है कि उपमेय और उपमान के बीच में योजक चिन्ह आपको लगा रहता है जब रियल वाला देता है। यहाँ पे गलती से हम भूल गए हैं, लेकिन जब आप रियल वाले एग्जाम्पल को देखोगे ना जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, यही रूपक अलंकार का क्या होता है, पहचान होता है, जिससे आप पहचान जाते हो कि रूपक अलंकार होता है। और जब आपसे पूछा जाए कि भाई वो कौन सा अलंकार होता है जहाँ पर उपमेय का उपमान पर आरोप किया जाता है, तो रूपक अलंकार। कौन सा अलंकार होता है जहाँ पे दो व्यक्तियों वस्तुओं में इतनी समानता होती है कि अंतर करना मुश्किल हो जाता है, तो रूपक अलंकार। डन यहाँ तक सभी का, यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन कोई डाउट तो तुरंत कमेंट बॉक्स में। डन ना। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार। अब उत्प्रेक्षा अलंकार क्या कहता है कि जहां एक व्यक्ति या वस्तु के समान एक जैसा होने की संभावना व्यक्त करते हो, कल्पना करते हो, वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जहां पे ये कहा जाता है उपमेय में उपमान की संभावना की जाए, मतलब जहां पे क्या होगा, कल्पना व्यक्त करने की बात हो जाएगी, उपमेय का क्या हो जाए, जैसे पूछा जाएगा बताइए वो कौन सा अलंकार है जहाँ पे जो है संभावना या कल्पना व्यक्त की जाती है, तो बता दोगे उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार की भी बहुत बढ़िया पहचान है। इसमें कहता है कि उत्प्रेक्षा को व्यक्त करने के लिए मनहु मानहु मनहु जनहु जानो आदि वाचक शब्द का प्रयोग जरूर किया जाता है। मतलब अगर कभी भी आपको मनहु मानहु मानो जनहु जानो ऐसे शब्द अगर आपको मिल रहे हैं तो आप तुरंत लगा दीजिएगा वो उत्प्रेक्षा अलंकार। ये शब्द आपको 99% शब्द मिलेंगे, जिससे आप पहचान जाओगे कि बस ये उत्प्रेक्षा ही अलंकार है। जैसे यहाँ पे देखिए कुछ आपकी एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। सोहत ओड़े पीठ पत श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आतप परैया प्रभात। यहाँ पे आपको अगर नहीं समझ में आया भाई कौन सा अलंकार है, कुछ नहीं आपने देखा ओ मनहु शब्द आ रहा है, यहाँ पे देखिए मनहु नीलमणि, तुरंत बता दोगे ये कौन सा अलंकार हो गया, उत्प्रेक्षा अलंकार। यही तो पहचान है, अब अर्थ निकालते रहेंगे तो अर्थ ही निकालते रह जाएंगे, यही समझ। तो ये कुछ हम पहचान से उस चीज को हम पहचान पाते हैं। जैसे देखिए हरि मुख मानो मधुर मयंक, अब यहाँ पे आपने मानो शब्द देखा, आप तुरंत बता दिए कि यहाँ पे कौन सा अलंकार हो गया आपका, उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया। या देखिए उस काल मारे क्रोध के तनु का अपने उनका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। अब यहाँ पे फिर आपको मानो हवा के जोर से, यहाँ पे आप देख रहे हो ना सब में एक संभावना की व्यक्त की जा रही है। जैसे देखिए कि यहाँ पे क्या कहा गया, उस काल मारे क्रोध से, मतलब ये बात उस टाइम की है जब क्या होता है कि अर्जुन जो है युद्ध के लिए तैयार ही नहीं होते हैं, तो उन्हें जो कृष्ण जी होते हैं वो गीता का पाठ पढ़ाते हैं, उनको वो बताते हैं कि ये जो आपके अपने हैं ना, यही उस टाइम भी आपके अपने खड़े थे जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था। तो जब ये बात उनको याद दिलाते हैं ना कि कोई आपको अपने धर्म के लिए लड़ना होगा, तो उस टाइम क्या होता है कि उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उनका लगा, मतलब उस क्रोध से उनका पूरा शरीर कांपने लगा कि हाँ भाई ये लोग तो थे ही उस टाइम। मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा, मतलब एक संभावना व्यक्त की जा रही है कि जो है सागर में उफान उठने लगी, ठीक है, जैसे सागर सो रहा था, देखते नहीं हो जब ऐसी कोई बात होती है तो सागर वागर में उफान उठने लगती है, वैसे ही ये क्या है, संभावना व्यक्त की गई। और बस आपको यही याद रखना है कि मनो मानो मानो जनो जानो, ऐसे शब्द आएंगे तो तुरंत लगाना उत्प्रेक्षा अलंकार। सा सी से सम समान आएगा तो उपमा अलंकार। रूपक अलंकार में क्या होगा, उपमेय और उपमान के बीच में आपको योजक चिन्ह मिलेगा, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको पूरी कोशिश की है समझाने के लिए ये तीनों अलंकार के बारे में, फिर भी अगर कहीं आपको कोई डाउट होता है, कोई कंफ्यूजन होता है तो आप वो चीज़ मेरे से ज़रूर पूछ लीजिएगा। और आपके मोस्टली जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे एग्जाम्पल, वो मैंने आपको एग्जाम्पल भी लिख दिया है। और हाँ, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, पसंद आए वीडियो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में और डिस्कस करेंगे आपके साथ बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें। Thank you so much guys, best of luck.